देखिए देश्तो आज नए साल के सुभवसर पे हम लोग पहला बुलोग बनाने जा रहे हैं नमस्कार भाई के बुलोग को देखने वाले इस तमाम युगरों को पोटी कोटी नमन परणाम आप इनेडेट जारा प्यारा सिर्वक मचली मारने वाले मचुवारे दिग गया हैं अपना कुछ वीडियो बना रहे हैं कुछ सूट कर रहे हैं तो वह मैं दिखाना चाहूंगा आपको देखिए देश्तो आज नए साल के सुभव सर पर हम लोग पहला ब्लोग बनाने जा रहे हैं आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं यह हमारे यहां एक हिमाले से निकलके नदी आती है जिसको बागमती नदी बूलते हैं तो यहां से हम लोग स्टार्ट कर रहे हमारे साथ यह ह वहां पर आपको दिखाना चाहेंगे कुछ कि वह लोग क्या कर रहा हैं आए दिखाते हैं आपको यह देखिए यह सुखने के लिए रखा हुआ यह मचली वालने वाला चाल हम लोग ने देख लिया है अब यह लोग तो मचली पकड़ने वाले लोग दिख नहीं रहे यहां पर तो यहां पर एक नाव लगा हुआ है हम लोग उस पर चलने का कोशिस करते हैं देखते हैं अकर यह लोग नहीं कुछ बोलते हैं तो हम लोग इ देखिए भाई ये नाव चलाने से तो हम लोग को मना कर दिया गया है उन्दाव खराब है कारत की डूब जाएगा चार-पांच आदमी नहीं बैठ सकते है तो हम लोग चार लोग है तो नहीं बैठ पाए उसमें यहां पे एक तरबूज की खेत है हम लोग उसको देखने जा रहे हैं हमारे भाई साब है उनको थोड़ा देखने का वह है तो वह देखेंगे तो आईए वह देखते हैं लोग तो मनीश आप कुछ कहना चाहेंगे ब्लॉग में हम लोग का पहला ब्लॉग है यह कि रंदीर आप भी आइए और चलिए आप लोग से बात भी होगी और चलिए नंगटे हैं तो यहाँ पर आइथे ब्लॉग बनाने तो हम लोग पो एक पुराने मित्र है wiping और सिंगर करके आए तो वो दिग गया है, तो हम उनसे ज़रा मुलाकात करने चल लए है, संजय प्रेमीन का नाम है, और देखते हैं, यह भी यहाँ पे कुछ करने आए, तो हम लोग इनसे थोड़ा सा मुलाकात करते हैं, इनका भी दो राय जानते हैं कि क्या कहते हैं यह, यह संजय जी, जो हमारे यहाँ के सिंगर भी हैं, और तो मिल गया है, तो इनसे थोड़ा बात करते हैं, और हमारे मित्र भी हैं, जानने वाले हैं, नमस्कार, भाई के ब्लोग को देखने वाले इस तमाम यूगरों को कोटी-कोटी नमन प्रणाम, आप इने रेट जारा प्यार आशिरबात दीजे, अधिका चैनल है, संगर संजय, ओफिसियल के नाम से है, हम लोग देखते भी हैं इनका वीडियो, तो इनके चैनल को सस्क्राइब, अगर नहीं किये तो सब्सक्राइब करिए, और संजय फ्रेमी को भी आशिरबात दीजे, मीरे भाई को भी आशिरबात दीजे, दिल से धन् यह तरबूज के खेर देखिए इस तरीके से होता है यह नदी के किनारे पे जब पानी सूख हो जाती है तो बालू वाली जो मिठ्टी टाइब के जो बालू होते हैं इसी में यह होता है यह देखिए यह बालू है बालू के अंदर गढ़े खोद के और यह देखिए यह कुछ इस तरीके से लगाया हुआ है इनोंने अब यह कंफ्यूजन है कि किस टाइप से होता है यह देखिए यह लगे हुए है पेड़ हम लोग आभी जाने का टाइम हो गया है काफी साम हो गया है तो हम लोग अपने बाई के तरफ जा रहे हैं वहाँ से फिर अब हम लोग अपने घर के लिए जाएंगे हम लोग ने सूट कर लिया है काफी अब चलिये तो हम लोग निकलते हैं आप लोग कुछ कहना चाहेंगे सर सर आप अच्छा लगा कितना अच्छा लगा आपको अगोड और हम लोग का पूरा फूंजेया हुगा और काफि समय हो चुका है हम लोग घर निकलेंगे यहां से लगभग आज किलो मिटर के दूरी पर हम लोग का घर है और फिर अगले ब्लॉक्स में मिलते हैं जब तक के लिए मुश्ते चलिए बाइब